नमस्कार दोस्तों सो फ्रेंड्स वैकेंसीज एक बार फिर से यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। recruitment वेबसाइट पे आ चुका है। इसमें अलग अलग पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। इसमें दोस्तों Staff Nurse के लिए VACANCY यहाँ पे रहने वाली है। इसके साथ साथ लैब टेक्नीशियन, Pharmacist और भी अन्य पद यहाँ पे शामिल किए गए। कुल मिला के तीन सौ चौरासी पद हैं। नंबर ऑफ VACANCY 384 यहाँ पे इंक्लूड की गई। मेल और फीमेल, महिला और पुरुष दोनों यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी को एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना है। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, हेडिंग आप सभी लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं। लिखा हुआ है directorate of health sciences, government of Manipur. तो मणिपुर सरकार द्वारा ये स्वास्थ्य विभाग की भर्ती यहाँ पे रहने वाली है। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये जॉब यहाँ पे निकाली गई। कोविड हॉस्पिटल्स के लिए ये VACANCY यहाँ पे रहने वाली है। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर करेंगे। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। और इसी तरीके से आगे की वैकेंसीज़ की जानकारी चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। आगे की VACANCY की डिटेल इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपना अपडेट को, बढ़ जाते हैं अपनी जानकारी की ओर। सो फ्रेंड्स, VACANCY टेबल में पहली जो पोस्ट यहाँ पे जो इंक्लूड की गई मेडिकल ऑफिसर की यहाँ पे रहेगी। देख सकते हैं मेडिकल ऑफिसर के 43 पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। कोविड हॉस्पिटल के अंतर्गत ये जॉब है और छब्बीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये पर मंथ बेसिस पे आपको सैलरी दी जाएगी। क्वालिफिकेशन को यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो जितनी भी कैंडिडेट्स यहाँ पे मेडिकल क्वालिफिकेशन रखते हैं तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें। और आपको इसी फील्ड में आपको रजिस्ट्रेशन भी मांगा जा रहा है। तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है possession of registration certificate issued by M C I, N M C या फिर एम एम सी। तो मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया का आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी चाहिए और इंटर्नशिप आप लोगों की यहाँ पे कंप्लीट होना चाहिए। इसके बाद देख सकते हैं Staff Nurse के लिए VACANCY है और Staff Nurse के डेढ़ सौ पद यहाँ पे शामिल किए गए। कोविड हॉस्पिटल के लिए ये VACANCY यहाँ पे रिलीज़ की गई। सत्रह हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ बेसिस पे आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। और क्वालिफिकेशन के तौर पे यहाँ पे लिखा हुआ है A grade nurse under Manipur nursing council. तो आपको ए ग्रेड नर्स होना आपका ज़रूरी है मणिपुर नर्सिंग काउंसिल के अंतर्गत। और दोस्तों सीनियर सर्टिफिकेट आपसे यहाँ पे मांगा जा रहा है नर्सिंग और मिडवाइफ का, और मेल कैंडिडेट्स के लिए ये सर्टिफिकेट की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद देख सकते हैं Pharmacist के यहाँ पे VACANCY है एलोपैथी के अंतर्गत। Pharmacist के यहाँ पे आठ पद यहाँ पे शामिल किए गए कोविड हॉस्पिटल के अंतर्गत और fourteen thousand six hundred rupees आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। ट्वेल्थ क्लास आप लोग यहाँ पे पास हो साइंस सब्जेक्ट में और आप लोगों को डिप्लोमा होना ज़रूरी है फार्मेसी के अंतर्गत, और आप लोग यहाँ पे ट्रेंड हो और रजिस्टर्ड होना भी आप लोगों का ज़रूरी बोला गया है। इसके बाद रेडियोग्राफर की VACANCY है। रेडियोग्राफर के इसमें चार पद हैं कोविड हॉस्पिटल के अंतर्गत। बारह हज़ार सात सौ पचास रुपये आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। ट्वेल्थ क्लास आप लोग यहाँ पे पास हो, दो साल का डिप्लोमा आपसे मांगा जा रहा है एक्सरे टेक्नीशियन का या फिर रेडियोग्राफी कोर्स का। और दोस्तों सिक्स मंथ का आपको अप्रेंटिसशिप आपको यहाँ पे कोर्स चाहिए और डिप्लोमा कोर्स भी आपसे यहाँ पे मांगा जा रहा है। तो इसके बाद अगली जो पोस्ट है ईसीजी टेक्नीशियन की यहाँ पे रहेगी। ईसीजी टेक्नीशियन के तीन पद हैं कोविड हॉस्पिटल के लिए। बारह हज़ार सात सौ पचास रुपये सैलरी मिलेगी। BSC कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे या फिर आपके पास डिप्लोमा है या फिर सर्टिफिकेट अगर आपके पास है ईसीजी टेक्नीशियन कोर्स में, बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर दें। इसके बाद अगली जो पोस्ट है ये रहेगी Lab Technician की। तेरह पद यहाँ पे शामिल किए गए Lab Technician के। बारह हज़ार सात सौ पचास रुपये आपको सैलरी मिलेगी। इसमें जो भी कैंडिडेट्स BSC हैं एमएलटी में आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें और दो साल का आपके पास यहाँ पे डिप्लोमा है एमएलटी में तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद ओटी टेक्नीशियन की यहाँ पे VACANCY है, दस पद यहाँ पे शामिल किए गए और दस हज़ार आठ सौ पचास रुपये आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। ओटी टेक्नीशियन का कोर्स आपसे यहाँ पे मांगा जा रहा है, तो अगर आपके पास ये है तो बिल्कुल अप्लाई करें। इसके बाद ऑफिस असिस्टेंट की यहाँ पे VACANCY है, क्लर्क की पोस्ट हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं क्लरिकल पोस्ट है और इसमें आप लोग यहाँ पे ग्रेजुएट हैं, मीन्स स्नातक हैं, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें। इसमें कंप्यूटर का आपको यहाँ पे ज्ञान होना चाहिए, M S office, multimedia, internet, तो ये सारी समझ आप लोगों को यहाँ पे रहनी चाहिए। इसके बाद ड्राइवर की यहाँ पे VACANCY है एम्बुलेंस के लिए और यहाँ पे दोस्तों आठ पद यहाँ पे शामिल किए गए ड्राइवर की पोस्ट के लिए कोविड हॉस्पिटल में। ये जॉब यहाँ पे निकाली गई। ट्वेल्थ क्लास आप लोग यहाँ पे पास हो और तीन साल का आपको ड्राइविंग एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है और लाइसेंस भी होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है लाइट व्हीकल या फिर एम्बुलेंसेस के अंतर्गत। इसके बाद अंत में मल्टीटास्किंग स्टाफ ग्रेड फोर की यहाँ पे पोस्ट है, एक सौ छत्तीस पद यहाँ पे शामिल किए गए कोविड हॉस्पिटल के लिए। सात हज़ार आठ सौ पचास रुपये आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। ट्वेल्थ क्लास पास होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है, सिर्फ ट्वेल्थ क्लास पास है तो बिल्कुल अप्लाई करें। कोई भी इसमें आपको डिग्री की ज़रूरत नहीं है, कोई भी आप लोगों को यहाँ पे डिप्लोमा नहीं मांगा जा रहा है, सिर्फ आप लोग यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास पास हैं, बिल्कुल आप लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट भी आप लोग यहाँ पे देख लें, लिखा हुआ है थर्टी एट ईयर्स, तो जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पे अनरिजर्व वाले हैं थर्टी एट ईयर उम्र आपके यहाँ पे रखी गई। ओबीसी वाले कैंडिडेट्स के लिए फोर्टी वन है, शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब के लिए फोर्टी थ्री है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए फोर्टी एट ईयर उम्र आपके यहाँ पे रखी गई।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं अप्लाई किस तरीके से करना है, लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी। तो लिखा हुआ है application form may be downloaded and printed in A four size paper from website. तो ये वेबसाइट आपको दे दी गई, ये ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे आप लोगों को ऑफिशियल एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट मिल जाएगा। 10 सितंबर से 17 सितंबर के बीच आप लोगों को यहाँ पे आवेदन भेज देना है। और दोस्तों आप लोगों का फ़ीस का पेमेंट भी आपको करना होगा। तो ये आपको फ़ीस का पेमेंट आपको बता दिया गया। मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट के लिए इतना है और अदर जितनी भी पोस्ट है मेडिकल ऑफिसर को छोड़ के ये आपको फ़ीस बता दी गई है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फॉर्म को कहाँ पे भेजना है और अंतिम तिथि यहाँ पे क्या रहेगी। तो यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है submit the filled in application form and supporting documents in the directorate of health services. ये पूरा एड्रेस आपको दिया जा रहा है। तो ये आपको एप्लीकेशन फॉर्म और डॉक्यूमेंट्स जो भी हैं आप लोगों के फोटोकॉपी का सेट आप लोगों को ये पते पर आपको भेज देना है। और इसकी जो डेट है देख सकते हैं four ten A M to four P M daily from ten to eighteen September twenty twenty one. तो 10 से 18 सितंबर के बीच 10 से 4 बजे के अंतर्गत आप लोग यहाँ पे अपना आवेदन भेज दें। और इंटरव्यू में आपको अटेंड होना है तो आपको ये फ़ीस आपको ले जानी होगी, फ़ीस का पेमेंट आपको करना होगा। फिर दोस्तों आप लोगों की एलिजिबल कैंडिडेट्स की लिस्ट शामिल की जाएगी और आपका रोल नंबर सारी जानकारी आपको लिस्ट में बता दी जाएगी। फिर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। जो कैंडिडेट्स यहाँ पे रिजेक्ट हैं उनकी लिस्ट अलग से यहाँ पे शामिल की जाएगी और इंटरव्यू के डेट और टाइमिंग्स आपको नोटिफाई किए जाएंगे। कुछ समय बाद आपको सूचना मिलेगी, लेकिन आपको यहाँ पे अंदाजन बोला जा रहा है कि 27 सितंबर से आप लोगों का इंटरव्यू यहाँ पे रहेगा। 27 सितंबर को आप लोग अपना इंटरव्यू देंगे। तो दोस्तों पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की। उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी लोगों को यहाँ पे मिल गया होगा। और तीन सौ चौरासी पद यहाँ पे शामिल किए गए। अगर आप लोग एलिजिबल हैं तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे आवेदन भेज दें। तो ये अपडेट कैसा लगा ज़रूर बताएं, लाइक कर दें इस वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब कर लें। आगे की वैकेंसी की जानकारी मिलती रहेगी तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें। आगे की वैकेंसी की डिटेल इसी तरीके से पाते रहते मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.